तो इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच में world cup 2023 का चौवालीसवां मैच जो कि 11 नवंबर को दोपहर में खेला जाएगा दो बजे से ईडन गार्डन कोलकाता में। और कोलकाता के सबसे पहले मौसम की ही बात करेंगे कि यहाँ का मौसम कैसा रहने वाला है। बिल्कुल धूप अच्छी खासी रहेगी, बारिश के बिल्कुल भी यहाँ पर चांस नहीं है। साथ ही साथ यहाँ पर जो टोटल पिछला पंद्रह मैच खेला गया, जिसमें कि तिहत्तर परसेंट मैच को पहले जिस टीम ने बल्लेबाजी करी उसने जीते हैं, जबकि सिर्फ और सिर्फ बीस परसेंट टीमों ने यहाँ पर बाद में बल्लेबाजी करके ओवरऑल जीत हासिल हुई है। पिछले पंद्रह मैच में सिर्फ दो मैच ऐसा रहा है जिसमें कि बाद में जिसने बल्लेबाजी करी उसको जीत मिली है। ओवरऑल बात करेंगे यहाँ पर जो पिछले दस मैच हुए हैं, उन दस मैचों में टोटल 59 विकेट स्पिनर्स को मिला, जबकि अट्ठानवे विकेट फास्ट बॉलर के खाते में गए। बासठ परसेंट के आसपास विकेट फास्ट बॉलर को, जबकि अड़तीस परसेंट विकेट स्पिनर्स के खाते में गए। पिछले मैच की बात करें कोलकाता में तो भारत और साउथ अफ्रीका के बीच में यहाँ पर मैच हुआ था। बॉल काफ़ी नीचे रह रही थी, स्पिनर्स को इस मैच में काफ़ी ज़्यादा मदद देखने को मिला। फास्ट बॉलर ने भी काफ़ी अच्छे खासे विकेट्स यहाँ पर निकालते हुए नजर आए। ओवरऑल बात करें यहाँ पर पहली इनिंग का एवरेज स्कोर तो दो सौ चौंसठ रनों का, जबकि सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर इस ग्राउंड का 190 रनों का नजर आता है। यानी कि पहले जो टीम टॉस जीतेगी वो पहले बल्लेबाजी करनी ही जाएगी। उसके अलावा 404 रन इस ग्राउंड का हाईएस्ट स्कोर और तिरासी लोएस्ट स्कोर, हाईएस्ट चेस 317 जबकि 250 यहाँ पर अब तक डिफेंड भी किया गया है। यहाँ पर जो पिछले तीन मैच खेले गए, जो कि इंडिया ने 243 रन के बहुत बड़े अंतर से जीत हासिल करी साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट, तिरासी पे ऑल आउट कर दिया था। उसके अलावा बांग्लादेश पाकिस्तान के बीच जो मैच हुआ, पाकिस्तान ने चेस करके सात विकेट से मैच जीता था। नीदरलैंड ने सतासी रन से बांग्लादेश को हरा करके यहाँ पर मैच में जीत हासिल करी थी। दोनों टीमों के पिछले पांच मैचों की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोग वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। वीडियो पे 25 लाइक का टारगेट है, वो टारगेट आप लोग जरूर कंप्लीट करें। बांग्ला इंग्लैंड की टीम ने पिछले चार मैच, जो पांच मैच खेले उसमें से चार मैचों में हार मिली, जबकि नीदरलैंड के अगेंस्ट इसको जीत हासिल हुई है। उसके अलावा पाकिस्तान पिछले पाँच मैच में से तीन मैच हार करके दो मैच इसने जीता भी है, जिसमें कि एक डीएलएस मेथड से न्यूजीलैंड के अगेंस्ट मैच जीता था बेंगलुरु में। दोनों टीम के बीच में जो पिछला दस हेड टू हेड मैच हुआ है उसमें सात मैच इंग्लैंड ने जीते हैं, जबकि तीन मैच पाकिस्तान की टीम ने जीते हैं। और पिछले तीन मैचों में बात करें तो इंग्लैंड एक तरफा पाकिस्तान को हरा रही है लगातार, जो कि टूर किया था पाकिस्तान ने इंग्लैंड का 2021 में। और इन तीन मैचों में कौन कौन से प्लेयर कॉमन है उसकी भी बात करें, पहले मैच में एक सौ इकतालीस बनाया पाकिस्तान ने, फ़खर जमान सैंतालीस, शादाब खान ने तीस रन बनाए थे, साकिब महमूद ने चार विकेट, उसके अलावा ओवरटन ने दो विकेट लिए थे, डेविड मलान ने अड़सठ run not out, Jack Crawley ने अट्ठावन बनाए थे, शाहीन अफरीदी को एक विकेट इस मैच में मिला था, इंग्लैंड जीत गया था मैच। उसके अलावा दूसरे मैच में इंग्लैंड ने फर्स्ट बैटिंग करी, दो सौ सैंतालीस, दस विकेट के नुकसान पर बनाए, फिल साल्ट ने साठ रन बनाए, जेम्स विंस ने छप्पन, ये दोनों खेलेंगे नहीं, हसन अली ने पाँच विकेट लिया, हारिस राउफ को दो विकेट मिला था यहाँ पर। उसके अलावा सौद शकील ने छप्पन रन बनाए, हसन अली ने इकतीस रन बनाए थे, जॉर्जी को तीन विकेट, उसके अलावा शाकिब महमूद को दो विकेट मिला था इस मैच में। उसके अलावा तीसरे मैच की तरफ चले तो पाकिस्तान ने तीन सौ इकतीस बनाए, बाबर आजम ने एक और मोहम्मद रिजवान ने चौहत्तर रन बनाए, ब्रेंडन कार्से को पाँच विकेट, शाकिब को फिर से यहाँ पर तीन विकेट मिला था। इंग्लैंड की टीम 332 रन बना करके मैच को चेस कर गई। जेम्स विंस ने 102 रन, उसके अलावा जॉर्जी ने सतहत्तर बनाए, हारिस राउफ को फिर से चार विकेट मिला, शादाब खान ने दो विकेट यहाँ पर निकाले थे। कॉमन प्लेयर आप ढूंढ करके उनको टीम में जरूर कर सकते हैं। उसके अलावा इंग्लैंड ने जो पिछला दस मैच खेला उसमें चार मैच जीते, दो सौ तैंतालीस का एवरेज स्कोर, तीन सौ चौंसठ का हाईएस्ट, एक सौ उनतीस का लोएस्ट स्कोर इंग्लैंड की टीम का पिछले दस मैचों में नजर आता है। जबकि पाकिस्तान ने जो पिछला दस मैच खेला उसमें से चार मैच जीते, दो सौ छिहत्तर का एवरेज स्कोर, तीन सौ पैंतालीस का हाईएस्ट, एक सौ इक्यानवे का लोएस्ट स्कोर पाकिस्तान की टीम का पिछले दस मैचों में देखने को मिला है। दोनों टीम के बीच में दोनों टीमों का जो ग्राउंड पर अब तक का रिकॉर्ड रहा है, तो ग्राउंड की बात करें ईडन गार्डन में इंग्लैंड ने चार मैच खेले जिसमें से सिर्फ एक मैच यहाँ पर जीता है, 250 का एवरेज स्कोर, 321 का हाईएस्ट, एक सौ छिहत्तर का लोएस्ट स्कोर इंग्लैंड की टीम का ईडन गार्डन में नजर आता है। जबकि ईडन गार्डन में पाकिस्तान की टीम का रिकॉर्ड बहुत ज़बरदस्त है। वर्ल्ड कप में भी अभी एक मैच यहाँ पर जीत चुकी है जिसमें कि टोटल चार में से तीन मैच जीते, दो सौ तैंतालीस का एवरेज स्कोर, दो सौ तिरानवे का हाईएस्ट और दो सौ पाँच का लोएस्ट स्कोर पाकिस्तान की टीम का ईडन गार्डन में अब तक का रिकॉर्ड नजर आता है। इस मैच में विनिंग की, की बात करें तो साठ परसेंट चांस है यहाँ पर इंग्लैंड की टीम विन करेगी, जबकि सिर्फ चालीस परसेंट चांस है कि यहाँ पर पाकिस्तान की टीम ये मैच जीत सकती है। साथ ही साथ आप लोग वीडियो को लाइक जरूर करते रहिए। उसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर्स दोनों टीम की तरफ से जी एल, एस एल और हेड टू हेड के लिए अगर देखें, captain vice captain Mohammad Rizwan, उसके अलावा शाहिद शाहीन अफरीदी, आदिल रशीद, डेविड मलान और उसके अलावा अब्दुल्ला शफीक, ये पांच प्लेयर आप कर सकते हैं, जिसमें कि आदिल रशीद को यहाँ पर कैप्टन कर सकते हैं, मोहम्मद रिजवान को वाइस कैप्टन, शाहीन शाह अफरीदी को वाइस कैप्टन आप कर सकते हैं, डेविड मलान को कैप्टन कर सकते हैं, अब्दुल्ला शफीक को वाइस कैप्टन आप कर सकते हैं। इस तरीके से आप प्लेयर्स यहाँ पर सिलेक्शन कर सकते हैं। साथ ही साथ टॉप फाइव बैट्समैन की बात करें दोनों टीम की तरफ से, डेविड मलान ने आठ मैच में तीन सौ तिहत्तर रन बनाए, रिजवान ने सात मैच में दो सौ उनसठ रन, अब्दुल्ला शफीक ने सात मैच में तीन सौ छत्तीस। शफीक हमेशा इंग्लैंड के अगेंस्ट परफॉर्मेंस करता है, इस चीज़ को आपको ध्यान में रख करके और इसको स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग में कैप्टन भी कर सकते हो। बाबर आजम आठ सौ बिरासी रन बनाए, उसके अलावा बेन स्टोक्स ने भी अच्छा खासा योगदान दिया है, दो मैच में दो सौ पाँच मैच में दो सौ बीस रन बनाए हैं, जिसमें एक हाफ सेंचुरी एक सेंचुरी नजर आती है। उसके अलावा बॉलिंग की बात करें, शाहिद अफरीदी ने आठ मैच में सोलह विकेट लिया, आदिल रशीद ने आठ मैच में तेरह, हारिस राउफ ने आठ मैच में तेरह विकेट लिए। हारिस राउफ इंग्लैंड के अगेंस्ट हमेशा विकेट लेता है, जो कि मैंने हेड टू हेड में भी अभी बताया था। क्रिस वोक्स ने सात मैच में नौ विकेट और उसके अलावा बशीम जूनियर ने तीन मैच में आठ विकेट निकाले। ये टॉप फाइव बॉलर जो अच्छा परफॉर्मेंस इस समय करते नजर आए। उसके अलावा मोहम्मद रिजवान का फॉर्म इस समय ठीक ठाक नजर आता ही है और मोहम्मद रिजवान अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। फखर जमान का भी फॉर्म बहुत ज़बरदस्त आ चुका है, पिछले दो मैच में जब से वापसी करी एक हाफ सेंचुरी और एक सेंचुरी ये बंदा जड़ चुका है। उसके अलावा बेन स्टोक्स भी ज़बरदस्त फॉर्म में, बेन स्टोक्स को भी आप कैप्टन कर सकते हो, लेकिन कैप्टन का रिस्क न लेना, आप वाइस कैप्टन इसको करोगे वो ज़्यादा बेटर रहेगा। उसके अलावा डेविड मलान एक इंपॉर्टेंट प्लेयर्स आपके लिए होंगे। बाबर आजम का फॉर्म अच्छा है, पिछली बार बाबर आजम ने अच्छा खासा स्कोर भी किया था, सेंचुरी लगाई थी इंग्लैंड के अगेंस्ट। उसके अलावा ऑलराउंडर के तौर पर इफ्तिकार अहमद, सैम करन, सैम करन को मत रखना, ये थोड़ा सा रिस्की रहेगा। शादाब खान को आप जरूर कर सकते हैं, क्योंकि शादाब खान हमेशा इंग्लैंड के अगेंस्ट परफॉर्मेंस करता है, वो टी ट्वेंटी हो या फिर वनडे के मैच हो, शादाब खान पर आपको जरूर फोकस करना चाहिए। और इस मैच में वाइस कैप्टन भी शादाब खान को कर सकते हैं। इफ्तिकार को टीम में न लेकर के शादाब शादाब खान को आप ले सकते हैं। मोहम्मद वसीम जूनियर का भी फॉर्म बहुत अच्छा रहा, पिछले तीनों मैचों में विकेट ले रहे हैं। क्रिस वोक्स जबरदस्त फॉर्म में वापसी कर चुके हैं इस समय। आदिल रशीद को इस पिच पर आप कैप्टन कर सकते हो। उसके अलावा शाहीन अफरीदी को भी यहाँ पर आपको टीम में करना चाहिए, अच्छा परफॉर्मेंस करके ये देने वाले हैं। बाकी हमारी जो हेड टू हेड की टीम है वो टीम मैं यहाँ प्रोवाइड कर देता हूँ, इस टीम को आपको अपनी टीम में लगाना है। और उसके अलावा बगल में टेलीग्राम चैनल दिख रहा होगा, टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कीजिए। यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और वीडियो पर लाइक करके 25 लाइक तक कंप्लीट करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको यूट्यूब चैनल के बैनर पर मिल जाएगा, वहां से ज्वाइन कर सकते हैं या नाम से सर्च करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। और वीडियो देखने के लिए thank you.